नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे lal path lab company के बारे में। इस कंपनी का एनालिसिस में आगे बढ़ने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर पहली बार इस चैनल पर आपने विजिट किए हैं तो चैनल को तो जरूर Subscrib कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं video without wasting time. Friends, इससे पहले यहाँ पे और एक वीडियो पोस्ट किया हुआ है जो कि डिक्सन टेक्नोलॉजी, यहाँ पे गिरने का रीजन क्या है और कौन सा लेवल पे आपको कंसीडर करना चाहिए और इस स्टॉक में जाके एनालिसिस आप देख सकते हैं। उसके अलावा अगर आपके पोर्टफोलियो में अगर कोई भी स्टॉक है उसका एनालिसिस देखना चाहते हैं यहाँ पे जरूर देख सकते हैं। ठीक है, मार्केट में जिस हिसाब से अभी करेक्शन चल रहा है, पैनिक चल रहा है, तो आप बिल्कुल भी कोई भी स्टॉक को लॉस में सेल करने का जरूरत नहीं है अगर आपका फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। ठीक है, तो इसलिए जाके जरूर आप चेकआउट कीजिए कि आपका स्टॉक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है कि नहीं है। फ्रेंड्स, अगर आज बात करेंगे यहाँ पे lal path lab के बारे में, lal path lab में आज के दिन में 4.25% का गिरावट देखने को मिला है, जो कि 2489 के पास में स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। तो अभी तक का अगर देखेंगे ये स्टॉक में तो रिजल्ट का अनाउंसमेंट नहीं हुआ है। अगर आज के दिन का ट्रेडिंग सेशन में हम देखेंगे तो अभी तक का ये स्टॉक में 2,12,000 क्वांटिटी ट्रेडिंग हुआ है। यहाँ पे एक डिलीवरी उठाया गया, 44% का डिलीवरी उठाया गया, जो कि 94,000 क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया फ्रेंड्स। तो इस हिसाब से अगर हम बात करेंगे कंपनी में यहाँ पे 52 वीक जो लो था यहाँ पे 2263 था, जो कि 2263 था, और स्टॉक का जब ऑल टाइम हाई की बात करेंगे 4265 था। तो मतलब स्टॉक में एक अच्छा खासा करेक्शन पे स्टॉक चल रहा है, 52 वीक लो के पास में स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। तो इस हिसाब से अगर कंपनी का हम एनालिसिस करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे कंपनी ने आज सच अगर हम देखेंगे कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जो कि बहुत बढ़िया है, 35% का है, और इस हिसाब से कंपनी एक मिड कैप कंपनी है, 20,000 करोड़ का मार्केट कैप है। उसी के साथ में कंपनी बिल्कुल एक ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। कंपनी में अगर हम डेट देखेंगे 0.03 का डेट है, जो, जो कि इतना ज़्यादा डेट नहीं है। तो इस हिसाब से कंपनी एक फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग कंपनी है। अगर हम बात करेंगे कंपनी का डिविडेंड यील्ड के बारे में तो यहाँ पे 0.76% का कंपनी का डिविडेंड यील्ड भी है। तो यहाँ पे आप अगर देखते हैं कंपनी ने एक ग्रोथ बहुत ज़बरदस्त तरीके से ग्रोथ किया है। यहाँ पे नेट प्रॉफिट में बहुत ज़बरदस्त तरीके से ग्रो हुआ है, जो कि लास्ट चार क्वार्टर में अगर आप देखेंगे 367 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिला था। अगर हम सेल्स के बारे में बात करेंगे यहाँ पे 2033 करोड़ का लास्ट यहाँ पे चार क्वार्टर में सेल्स भी देखने को मिला था, जो कि ओवरऑल कंपनी बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दिया है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे यहाँ पे बैलेंस शीट में जाके अगर देखते हैं यहाँ पे रिजर्व में, रिजर्व में हर एक ईयर में यहाँ पे रिजर्व बहुत बढ़िया से ग्रो हो रहा है। उसी के साथ में कंपनी के ऊपर पहले बोरोइंग बिल्कुल नहीं था, लेकिन अभी अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे सितंबर क्वार्टर में 41 करोड़ का बोरोइंग है, जो कि इतना ज़्यादा बोरोइंग नहीं है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इन्वेस्टमेंट भी बढ़ा है, यहाँ पे 59 करोड़ का यहाँ पे इन्वेस्टमेंट था जो कि मार्च 2021 को, तो यहाँ पे वन 28 करोड़ का इन्वेस्टमेंट भी इंक्रीज हुआ है। इसी के साथ में अगर हम प्रमोटर होल्डिंग की बात करेंगे तो प्रमोटर होल्डिंग जबरदस्त प्रमोटर होल्डिंग है। प्रमोटर के पास में 55 परसेंटेज का स्टेक है, उसी के साथ में एफआई के पास में 23 परसेंटेज का स्टेक है, उसी के साथ में डीआई के पास में 6.8 परसेंटेज का स्टेक है। यहाँ पे अगर हम बात करेंगे पब्लिक के पास में 13.8 परसेंटेज पब्लिक के पास में है। वहां से अगर हम स्ट्रॉन्ग हैंड्स में जो होल्डिंग है तो वेस्ट ब्रिज और उसके साथ में ओम प्रकाश, ये सबको अगर निकाल देंगे तो यहाँ पे अराउंड फाइव परसेंट सिक्स परसेंट अगर निकाल देते हैं तो यहाँ पे अराउंड सेवन परसेंटेज तक का, सेवन पॉइंट एट परसेंटेज तक का जो कि पब्लिक के, रिटेल पब्लिक के पास में हिस्सेदारी है। फ्रेंड्स, इसी हिसाब से अगर हम कंपनी के बारे में बात करेंगे चार्ट पैटर्न में स्टॉक का आरएसआई अभी कौन सा लेवल पे आ चुका है। फ्रेंड्स, ये स्टॉक का जो आरएसआई है अभी 35 के लेवल पे आरएसआई चल रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर हम बात करेंगे स्टॉक अभी 200 डे और मूविंग यहाँ पे 100 डे का मूविंग एवरेज पे नीचे है। फ्रेंड्स, अगर आपको चेक करना है कैसे 200 डे मूविंग एवरेज और 100 डे का मूविंग एवरेज कैसे सेट करते हैं, उसके साथ में आरएसआई कैसे सेट करते हैं, आप यहाँ पे जरूर विजिट कीजिए। अगर आप beginner हैं तो यहाँ पे आप beginner वाला, यहाँ पे जो beginner वाला Stock Market वाला वीडियो है, ये पूरा वीडियो एक बार जरूर चेक कर लीजिए, क्योंकि ये सारे वीडियो अगर आप देख लेंगे ना, काफी सारा डाउट जो आपका मन में रहेगा ना, ये सारा क्लियर हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पे कैसे एक अच्छा सा स्टॉक को सिलेक्ट करते हैं, कैसे जीटीटी ऑर्डर बाय के साइड में लगाते हैं, सेल के साइड में लगाते हैं, उसी के साथ में मूविंग एवरेज कैसे सेट करते हैं, आरएसआई कैसे सेट करते हैं, कैसे सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रॉ करते हैं, कैसे मूविंग एवरेज सेट करते हैं, कैसे swingtrade के लिए स्टॉक पिक करते हैं और वन करोड़ का पोर्टफोलियो कैसे बना सकते हैं, मार्केट में जो कैसे हम रिसर्च करते हैं, ये सारे चीज़ आप अगर एक बार देखेंगे ना तो थोड़ा टाइम दे के तो सारे चीज़ आप बिल्कुल फ्री में सीख सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास में टाइम नहीं है तो अगर आप वहाँ पे मेरे साथ में व्हाट्सएप में जुड़ना चाहते हैं, यहाँ पे व्हाट्सएप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे आप मेरे साथ में जरूर ज्वाइन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस हिसाब से अगर लगेगा कि मुझे ऐसा लग रहा है ये स्टॉक में <clears throat> risk बिल्कुल नहीं है। अगर आप रिस्क की बात करेंगे Stock Market में थोड़ा बहुत रिस्क तो होता ही है, लेकिन अगर हम बात करेंगे ये स्टॉक बिल्कुल 52 वीक लो के पास में चल रहा है और कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है, ठीक है। तो इस चीज़ का बिल्कुल इग्नोर मत, मत कीजिए। अगर आपको इस स्टॉक में पोजीशन बनाना है तो बिल्कुल इस लेवल पे पोजीशन भी बना सकते हैं, लेकिन फिर भी अगर आप इंतजार करना चाहते हैं इस लेवल तक का बिल्कुल एक बार इंतजार कर सकते हैं, जो कि इस लेवल तक जरूर एक बार इंतजार कर सकते हैं। क्यों बोल रहा हूँ, उसका पीछे का रीजन है। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे अगर आप एक चीज नोटिस करेंगे, यहाँ पे देखिए काफी सारा कैंडल इसी रेंज पे बना हुआ है। आप देखिए यहाँ पे काफी सारा कैंडल इसी रेंज पे बना हुआ है, उसके साथ में यहाँ पे भी काफी सारा कैंडल बना हुआ है, ठीक है। यहाँ पे भी कई बार सपोर्ट लिया है, यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पे सपोर्ट लिया, ठीक है। तो यहाँ पे भी एक बार सपोर्ट लिया है। तो इस हिसाब से मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे एक बार जरूर एक बार सपोर्ट ले सकता है। तो इस रेंज पे अगर हम बाय करते हैं इतना बड़ा रिस्क भी नहीं है। क्यों नहीं है उसका रीजन देखिए, ये जो ग्रेट कंपनी होता है ना वो इतना बड़ा करेक्शन पे नहीं मिलता है। स्टॉक, Stock Market में अभी थोड़ा ग्लोबल मार्केट सिनारियो की वजह से यहाँ पे गिरावट चल रहा है। अभी ये स्टॉक में 42 परसेंटेज का करेक्शन हो चुका है। और क्या चाहिए फ्रेंड्स, ऐसा ग्रेट कंपनी में जब इतना बड़ा करेक्शन हो जाता है तो उसी टाइम पे हमें एंट्री ले लेना चाहिए मेरे हिसाब से। अगर आप ये स्टॉक में अगर आप swingtrade के लिए लेना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से आप इमीडिएटली इस लेवल पे ले सकते हैं, कोई भी कोई भी रिस्क नहीं है आपको, ठीक है। तो आप अगर इस लेवल पे लेते हैं, पोजीशन बनाते हैं, तो आप इस इमीडिएट टारगेट ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इमीडिएट टारगेट जो है ना, ये वाला रेजिस्टेंस तक अगर लेके चलते हैं, इस लेवल से आपको कितना परसेंटेज का गेन मिलता है फ्रेंड्स जरूर देख लीजिए। यहाँ से आप पोजीशन बना रहे हैं, आप ये पोजीशन तक लेके चल रहे हैं, आपको एक थर्टी टू परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। और ये ज़्यादा दिन तक नहीं लगेगा, जिस हिसाब से मार्केट में अनसर्टेनिटी के बीच में चल रहा है, अगर मार्केट थोड़ा सा रिकवरी होगा ना, जिस टाइम पे निफ्टी जाके 18,500 के पास में पहुंच जाएगा तो इमीडिएटली इसका टारगेट भी अचीव हो सकता है। और आपको पता है निफ्टी जिस हिसाब से अभी एक ये मोड में चल रहा है, जिगजैग मोड में, तो यहाँ पे कभी भी एक महीने में तेजी आता है, एक महीने में गिरावट होता है, तो ऐसे ही चल रहा है अनसर्टेनिटी के बीच में। तो ये सारे टाइम पे आप swingtrade बिल्कुल ले सकते हैं और सही टाइम पे लेके सही टाइम पे अगर प्रॉफिट बुकिंग करें, एक अच्छा सा अमाउंट आपका बन सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। तो इस हिसाब से ये स्टॉक में मुझे लगता है यहाँ पे आपको पोजीशन बना लेना चाहिए, जो कि यहाँ पे टू फोर, यहाँ पे टू थाउजेंड फोर हंड्रेड से लेके टू थाउजेंड का यहाँ पे जो लेवल है 2450 का लेवल तक आप अगर पोजीशन बनाते हैं, यहाँ पे पहला टारगेट आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं 3260 तक लेके चल सकते हैं। लेकिन जिसको, जिनको ये स्टॉक में लॉन्ग टर्म के लिए लेना है तो भी ये स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि ग्रेट कंपनी है और आगे आने वाले दिनों में एक Multibagger रिटर्न बिल्कुल देने का बिल्कुल दम रखता है, ठीक है। अगर आप पुराना भी ट्रैक रिकॉर्ड इसको चेक करेंगे तो यहाँ पे पाँच साल में 23% परसेंट सी रिटर्न दिया है और तीन साल में छत्तीस परसेंटेज का सी रिटर्न दिया है। एक जबरदस्त Multibagger रिटर्न रहा है। लेकिन अभी एक साल पहले जिसने यहाँ पे इन्वेस्ट स्टार्ट किया है तो वो अभी लॉस में है ग्यारह परसेंट में, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे, यहाँ पे कोविड के बाद में देखिए कितना बड़ा सा तेजी आया था कोविड के बाद में ये स्टॉक में, तो इतना बड़ा तेजी के बाद में तो करेक्शन कभी भी हो सकता है। देखिए यहाँ पे कोविड के टाइम पे स्टॉक चल रहा था यहाँ पे बारह सौ रुपये के पास में। अगर कोविड के टाइम पे किसी ने भी यहाँ पे पोजीशन बनाया ट्वेंटी ट्वेंटी में तो अभी भी वो प्रॉफिट में, ट्वेंटी ट्वेंटी में अगर जिसने प्रॉफिट बनाया यहाँ पे पोजीशन, अभी वन टेन परसेंट प्रॉफिट में है। अगर स्टॉक का देखेंगे कोविड के बाद में यहाँ से टू फिफ्टी परसेंटेज का रिटर्न दिया है, उसके बाद में करेक्शन हुआ है, ठीक है। तो थोड़ा सा नजरिया अगर आप सही ढंग से लंबा करके चलते हैं, अगर अपना खुद का कैपिटल को Stock Market में इन्वेस्टमेंट करते हैं या तो फिर swingtrade करते हैं, Stock Market में लगातार पैसा बनता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर हम थर्टी परसेंट का एक्सपेक्टेशन लेके बनते हैं, Stock Market में swingtrade करते हैं, तो बहुत अच्छा कॉर्पस जनरेट हो सकता है। लेकिन हमें करना क्या है, Stock Market में जिस टाइम पे हमने कोई भी स्टॉक को करेक्शन पे बाय किए, ठीक है, जब तक टारगेट आता है उस टाइम पे जीटी ट्रेडर लगा के सेल कर देंगे। उसके बाद में करेंगे क्या, उसके बाद में कोई भी स्टॉक में हम एंट्री लेते हैं फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक में, तो वहाँ पे एंट्री लेने के बाद में स्टॉक में अगर करेक्शन भी आता है ना, तो वहाँ पे हमें होल्ड करना जरूरत है, क्योंकि हमने खुद का कैपिटल इन्वेस्टमेंट किया और कंपनी ग्रेट कंपनी को सिलेक्ट किया है, तो वहाँ पे हमें होल्ड करना है। तो मार्केट का सिनेरियो जैसे सही ढंग से फिर ठीक हो जाएगा तो उसके बाद में अपना टारगेट जरूर अचीव हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा बिल्कुल भी आप अगर लॉस में सेल करेंगे फिर से हाई पे बाय करेंगे, आप हमेशा के लिए पैसे नहीं बना पाएंगे फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आप फिर भी थर्टी परसेंट का एक्सपेक्टेशन लेके चलते हैं मार्केट में ना, तो थर्टी परसेंट का एक्सपेक्टेशन में बहुत ज़बरदस्त पैसे बनेगा, ठीक है। अगर आप बात करेंगे थर्टी परसेंट का एक्सपेक्टेशन में, अभी ऐसा लगता है कि नहीं बनेगा, लेकिन बनता है। मार्केट का सिनेरियो फिर ठीक हो जाएगा, उसके बाद में फिर ज़बरदस्त पैसे बनेगा। थर्टी परसेंट का एक्सपेक्टेशन में आपका एक लाख कैपिटल, यहाँ पे देखिए लमसम में एक लाख कैपिटल आपका फोर्टीन टाइम से बन रहा है दस साल में, ठीक है। अगर आप बीस साल के लिए अगर आप लेके चल रहे हैं ना, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे वन करोड़ नाइन्टी लाख रुपए बन सकता है। लेकिन आपको पेशेंस के साथ में होल्ड करना है, सही ढंग ढंग में मतलब वेटेज देना है हर एक स्टॉक में, ठीक है। फाइव परसेंट तक का इन्वेस्टमेंट करना है हर एक स्टॉक में और पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन करना है, सही टाइम पे एंट्री लेना है, सही टाइम पे प्रॉफिट बुकिंग करना है, ठीक है। अगर लॉन्ग टर्म में होल्डिंग आप करना चाहते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत अच्छी बात है। लॉन्ग टर्म में भी बहुत अच्छा पैसे बनेगा। लॉन्ग टर्म में आप फिर भी अगर ट्वेंटी परसेंटेज का सीएजीआर लेके चलते हैं, ठीक है। आप देखिए अगर लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो आप बनाते हैं, अगर ट्वेंटी परसेंटेज का सीएजीआर लेके चलते हैं, फिर भी बहुत ज़बरदस्त पैसे बनता है, ठीक है। ट्वेंटी परसेंट सीएजीआर में आपका बीस साल में वन लाख यहाँ पे थर्टी एट लाख बन रहा है, ठीक है ना। तो Stock Market में बहुत बड़ा पोटेंशियल बहुत सारे कंपनी में है, बहुत अच्छा Multibagger रिटर्न आगे भी दे सकता है। तो इसलिए कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए, तो उस बेसिस पे आप उस स्टॉक में पोजीशन बना सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आया वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर Subscrib कर लीजिए friends. Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।